ब्रेक के बाद आपका एक बाद फिर से स्वागत है ब्रेक से पहले हमने आपको दिखाया किस तरीके से प्राइवेट सिक्षन सस्तायन लगातार सिक्षा के नाम पर लोगों को लूटने में लगी हुई है मनवानी फिर बढ़ाकर किस तरे वो लोगों की जेप पर डाका डालने हैं ये जानने के लिए हम विद्याधर नगर में एक परिवार के गर पहुंच चुके हैं और वहाँ ये जायजा लेंगे कि किस तरे जो बेतहासा फिस बढ़ रही है उनसे उनके घर का बज़ट परभावित हो रहा है संदीप चौधरी विद्याधर नगर में एक फ्लैट में रहते हैं संदीप प्रोपर्टी का काम करते हैं पतनी रेनु जोधरी सरकारी स्कूल में टीचर है इनके भी दोनों बच्चे उतकरश और उन्नती प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहे हैं सालाना स्कूल पढ़ाई का खर्चा देड़ लाख रुपया बैड़ता है और संदीप के इनकम सालाना करीब 4 लाख रुपया है यानि उनकी 40 फिजदी इनकम की राशी बच्चों की स्टड़ी पर ही खर्च हो रही है हमारे जैसे दो बच्चे हैं एक बेटा है एक बेटी है उन दोनों की हमारी एन्वल इंकम है करीब साड़े तीन पौने चार लाख रुपय और उनकी दोनों की फीस और खर्चा श्कूल काम मिला आगे आप यह मानलो डेट पौने दो लाख रुपय हो जाता है तो उसमें फिर और भी कई चीजे होती है इसके अलावा भी परिवार में कोई बिमार और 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 कोई पारिवारी को अन्ने दाईत लेदी होते हैं उन पर भी खर्चा करना पड़ता है सेविंग्स की भी फ्यूचर के लिए करनी पड़ती है तो बड़ा मुश्किल है यह ब रेनो चौधरी का कहना है कि फीस तो जैसे तैसे मैनेज कर ली जाती है लेकिन कभी annual फीस कभी tuition फीस तो कभी transport का खर्चा ऐसे में घर पर कोई या फिर रिश्टेदारी ये function आ जाता है तो नौबत पैसे उधार लेने किया जाती है लेकिन सिक्शन संसाओं को इससे कोई वा अब तो लगाम लगने ही चाहिए। अब तो ये परिवार भी सिक्षा के नाम पर मची हुई लूट को लेकर बेहत परभावित है। अब भावक भले ही महेंगी सिक्षा का रोना रो रहे हूं। पाई पाई इकठा करके उलाद की परवरिश में लगा रहे हूं। लेकिन प्राइवेट सिक्षन संस्थाओं को इससे कोई वास्ता नहीं है। उनके दिल और दिमाग में तो बस ये ही चलता रहता है। कि कैसे नए नए तरीके और फॉर्मूले इजात किये चाएं और पैसा वसूला चाएं। फरस्ट इंडिया के लिए जैपूर से कैमरा परसन घंशाम कुल्दीव के साथ दिनेश डांगी की रिपोर्ट। झाल